मैं हूं आपकी host Jessica Joyce Tariq. Program God and Youth season 2, जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाएंगे उन शख्सियात से जो शोबा ज़िंदगी में कामयाबी से हम किनार हैं और जानेंगे उनकी कामयाबी के राज। प्रेज़ the Lord. मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपकी होस्ट Jessica Joyce Tariq और program God and Youth season 2 में आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो जी नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम यूथ को इनवाइट करते हैं और उनसे जानते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में उनकी ज़ुबानी। तो उससे पहले कि मैं आज की मेहमान का इंट्रोडक्शन करवाऊं, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ कलाम खुदा से करेंगे। तो हम यसाया की किताब उसका इकतालीसवां बाब उसकी तेरहवीं आयत की तलावत करेंगे। क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा तेरा दाना हाथ पकड़ कर कहूँगा, मत डर, मैं तेरी मदद करूँगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। तो जी नाजरीन, जो आज की मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, यकीनन आप भी उनके बारे में जानना चाहते होंगे, तो मैं उनका छोटा सा इंट्रोडक्शन आपको देती चलूँ। तो जो आज की मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो संडे स्कूल टीचर भी हैं और साथ ही साथ बीएसएन ट्रेनिंग भी कर रही हैं और उसके साथ साथ चर्च में खुदा उनकी खिदमत को सर अंजाम भी दे रही हैं। तो आए मिलते हैं सिस्टर Janita Arif से और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं।
जी जैसिका, मसीह में आपकी सलामती और खुदावंद आपको बरकत दे और तमाम देखने वाले नाजरीन के लिए भी बरकत चाहती हूँ कि वो आज इस प्रोग्राम के वसीले से बरकत पाएंगे और बहुत कुछ सीखेंगे।
तो जी सिस्टर जनीता, कैसी हैं आप?
जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं?
बिल्कुल ठीक। तो जी सिस्टर जनीता, आप देखने वाले नाजरीन को बताएंगे अपनी फैमिली के बारे में?
मेरे वालिद साहब का नाम पास्टर आरिफ और उनके ख़ानदान में मैं उनकी बड़ी बेटी हूँ और मुझसे बड़ा एक भाई है, फिर मैं और मेरी एक छोटी बहन है। हम तीन बहन भाई हैं और खुदावंद हम तीनों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और हम तीनों बहन भाई खिदमत में हैं और साथ पढ़ाई भी कर रहे हैं। हमें ख़ानदान में बचपन ही से ऐसा माहौल मिला कि हम खुदावंद के नाम को जलाल दें और बहुत कुछ अपने वालिदैन से सीखा और खुदा ने हमें अपने जलाल के लिए बचपन ही से जैसे चुन लिया था कि मेरे जो बड़े भाई हैं उन, उनको बचपन ही से म्यूज़िक का बहुत शौक़ था और उन्होंने खुदा के जलाल के लिए बचपन ही से अपने खिदमत को चर्च में सर अंजाम दिया। और इसी तरह ही मेरी खिदमत, खुदा ने मुझे संडे स्कूल की खिदमत के लिए चुना और मैंने इसको समझा, मैंने इस बात को दुआ में रखा और मैंने स्टडीज़ के साथ साथ खुदा की खिदमत को भी अभी भी जारी किया हुआ है। और मेरी छोटी सिस्टर वो भी एज अ म्यूजिशियन चर्च में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं।
बिल्कुल, यकीनन कभी कभी मसीही घराने से ताल्लुक़ रखते हुए भी हम कभी कभार खुदावंद यसू मसीह की तरफ नहीं आते या उसकी बुलाहट को अपनी ज़िंदगी में कबूल नहीं करते। लेकिन मैं देखने वाले नाज़रीन को यही कहना चाहूँगी कि आप अपनी ज़िंदगी में खुदावंद की बुलाहट को ज़रूर महसूस करें। जब आप उसकी बुलाहट को अपनी ज़िंदगी में महसूस करेंगे तो यकीनन खुदा आपको बरकत देगा। तो जी सिस्टर जनीता, यहाँ पे मैं आपसे पूछती चलूँ कि इन सब के अलावा आपकी क्या एक्टिविटीज़ हैं?
इसके अलावा मैं as a part time job, मुझे uh, क्योंकि स्टडीज़ में काफ़ी मुश्किल होती है, कभी ऐसा वक्त आता है इंसान पे कि हालात बहुत अच्छे होते हैं और कभी ऐसा वक्त भी आता है कि हालात के साथ साथ गुजारा करना पड़ता है। तो उसके साथ साथ मैंने स्टडीज़ के साथ खुदा की खिदमत को भी जारी रखा, जॉब भी कर रही हूँ और खुदा मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है कि मेरी खिदमत में कभी कोई रुकावट नहीं आई कि किसी भी हालात की वजह से मैं पीछे हटी हूँ या तो खुदा ने हमेशा मुझे संभाले रखा। ऐसा नहीं कि खुदा ने कभी मुझे मेरा साथ छोड़ा, बल्कि खुदा हमेशा अपने लोगों के साथ रहता है, उनकी दुआओं को सुनता है। मैं आपसे भी यही कहूँगी कि हालात कैसे भी क्यों ना हो, खुदा का दामन ना छोड़ें।
बिल्कुल, जब हम खुदावंद के साथ वफ़ादारी के साथ चलेंगे तो खुदा भी हमें फिर सरफराज करेगा। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछते चलूँ कि जिस तरह आप संडे स्कूल मिनिस्ट्री के साथ भी एफिलिएटेड हैं, चर्च की भी खिदमत कर रही हैं और उसके साथ साथ आप बीएसएन की ट्रेनिंग भी कर रही हैं, तो आप किस तरह अपनी फैमिली को भी और चर्च को भी सब चीज़ों को कैसे मैनेज करती हैं और टाइम देती हैं?
जी, मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहती हूँ कि मैं स्टडीज़ में जब मैं नाइन्थ क्लास में थी तो मैंने as a helper Sunday school teacher अपनी इस खिदमत को सर अंजाम दिया और तब से मैं संडे स्कूल की खिदमत भी कर रही हूँ। और जैसे कि जेसिका ने सवाल, बहुत खूबसूरत सवाल किया कि मैंने किस तरह से इसको मैनेज किया, तो मैं बताना चाहती हूँ कि मैं जब नाइन्थ क्लास में थी तो मैंने पाकिस्तान संडे स्कूल मिनिस्ट्री से ट्रेनिंग्स लेना शुरू की, क्योंकि मैं समझती थी कि मुझे मज़ीद सीखने की ज़रूरत है कि मैंने किस तरह से अपने मसीही बच्चों को सिखाना है, बेहतर तौर पर उन्हें खुदा की खिदमत के लिए तैयार करना है।
बिल्कुल
तो मैंने ट्रेनिंग्स ली और अभी भी मैं मिनिस्ट्री के साथ हूँ और मैं ट्रेनिंग्स ले रही हूँ और बहुत कुछ सीखा है और मिनिस्ट्री से, और अब बच्चों को सिखा रही हूँ। और इसके साथ साथ मैं जैसे कि बीएसएन कर रही हूँ और उससे पहले जितने भी मैट्रिक किया मैंने खिदमत के साथ साथ किया, एफएससी की, उसके बाद मैंने ट्रेनिंग में आ गई और काफ़ी मुश्किलात आती हैं, लेकिन खुदा अपने लोगों की दुआओं को सुनता और उनके जब हम अपने मंसूबे खुदा के हाथ में दे देते हैं तो खुदा हमारे लिए हमसे बढ़कर सोचता है।
बिल्कुल, और खुदा भलाई का खुदा और यकीनन वो हमारे लिए भलाई के मंसूबे रखता है। जब हम उस पे एतमाद करके, उस पे भरोसा करके अपने सारे फ्यूचर प्लान्स को खुदा उनके हाथों में देते हैं तो फिर खुदा हमें कहता है डरो मत क्योंकि मैं देखो तुम्हारे साथ हूँ। तो जी सिस्टर जनीता, आप बताएंगे कि किस तरह आपने अपनी ज़िंदगी में यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया और आपको कब महसूस हुआ, आपको बुलाहट कब खुदा उनकी महसूस हुई?
जी, जैसे कि जैसिका मैंने बताया कि मैं नाइन्थ क्लास में थी तब से मैंने खुदा की बुलाहट को भी अपनी ज़िंदगी में महसूस किया कि खुदा ने मुझे चुना है इस खिदमत के लिए। तो उससे पहले मैंने मैं एट्थ क्लास में थी जब मैंने कलाम में से सीखा और मुझे खुदा के कलाम की मैंने उसको समझा कि मुझे खुदा के कलाम की बेहतरीन समझ अब से आना शुरू हुई।
हम्म।
तो मैंने तब एट्थ क्लास में मैं मार्च में मुझे याद है कि अट्ठाईस मार्च 2013 में मैंने खुदा उनको अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया।
तो जी, जिस तरह आपने बताया कि आप बी एस एन की ट्रेनिंग भी करती है और बाहर जाती है स्टडी करने, तो किस तरह आप अपनी गवाही को बीइंग अ क्रिश्चियन कायम रखती हैं?
जी जी।
क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल बात है कि बीइंग अ क्रिश्चियन हमें बाहर बहुत सी मुश्किलात का, स्ट्रगल्स का सामना करना पड़ता है। तो किस तरह आप क्या समझती है कि किस तरह आप हमें अपनी गवाही को कायम रखना चाहिए और आप किस तरह अपनी गवाही को कायम रखती हैं?
जी, जैसिका मैं यहाँ पे एक बात करना चाहूँगी कि जब तक हम स्कूल लाइफ में होते हैं, कॉलेज लाइफ में होते हैं, तब तक तो हम हिचकिचाते हैं कि हमें बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, मजहबी बात करें या ना करें।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब आप इस लेवल पे आते हैं ना, यूनिवर्सिटी लेवल पे, तो आप किसी से गुफ्तगू करने का आपको पता होता है कि हमने किस तरह से करनी है और आपके दिल में ये बोझ होता है कि किस तरह से आप अपनी गवाही को शेयर करें, किस तरह से आप मसीह की गवाही को, खुशखबरी को फैलाएं दूसरों तक।
बिल्कुल। हम्म। शेयर कर सकते। हम्म।
तो मैं नाज़रीन को बताना चाहती हूँ कि यूनिवर्सिटी में मेरे साथ अक्सर मेरे फेलोज़ जो मुझसे सवाल करते हैं या वो अक्सर आपस में गुफ्तगू में नेगेटिव जब बोलते हैं तो मैं उन्हें बताती हूँ, खुदा के कलाम से बताती हूँ कि हमें पॉजिटिव बोलना चाहिए, क्योंकि हमारी ज़ुबान में जो है वो ताकत है और जो हम अल्फाज बोलते हैं वो हमारा पीछा करते हैं। तो मैं उन्हें कलाम की तरफ लेकर आती हूँ और फिर उन्हें उस तरह से गाइड करती हूँ कि किस तरह से हमें अपनी गवाही बतानी है कि खुदा हमें क्या सिखाता है।
बिल्कुल, ये बहुत दुरुस्त बात है कि कभी-कभार हम अक्सर दूसरों को समझाने के बजाय ख़ुद उन्हीं बातों में आ जाते हैं कि बिल्कुल इस तरह है और जैसा ऐसे है तो ऐसा है, तो चलो ठीक है हम मान लेते हैं, चले जो कह रहा है वो बिल्कुल ठीक कह रहा है।
ऐसा ही है।
लेकिन कभी-कभार हमें खुदा उनके कलाम में से देखने को मिलता है कि जब हम अपने लिए पॉजिटिव अल्फाज बोलेंगे तो यकीनन हमारे लिए पॉजिटिविटी ही पैदा होगी। तो यहाँ पर मैं आपसे पूछती चलूँ कि जिस तरह आप संडे स्कूल टीचर हैं, तो किस तरह आपने महसूस किया, आपने अपनी बुलाहट को as a Sunday school teacher बताया कि कबूल किया, तो आपके ख्याल में यूथ को या बच्चों को किस तरह हम बीइंग अ यूथ या मसीह में होते हुए हम उनको अप ब्रिंग कर सकते हैं कि किस तरह वो चर्चिस की तरफ रुजू ले आए?
बिल्कुल। हाँ, हम उनको मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ के ज़रिए खुदा की तरफ लेकर आ सकते हैं। हम उन्हें ख़िदमत में कुछ एक्टिविटीज़ में मौका दें जो खुदा से दूर हैं, जो समझते हैं कि चर्चेज़ में हमने क्या करना है, हम तो जाके बैठेंगे, जिनके जो लीडरशिप में है उनका काम है कि वो करें।
हम्म।
लेकिन मैं समझती हूँ कि ऐसा नहीं, हमें हर किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी है, ज़िम्मेदारी देनी है। ये लीडर्स का काम है कि वो लोगों को चुनें और उन्हें उनके जैसे जो जो तोड़े उन्होंने खुदा ने उनको दिए हैं उसके मुताबिक उन उनके तोड़ों को परखें और उन्हें भी कहें कि ये बात दुआ में रखें। खुदा ने हर किसी को कोई ना कोई तोड़ा दिया है, मुख्तलिफ़ तोड़े खुदा ने दिए होते हैं, तो उनको समझने की ज़रूरत है। मैंने भी अपनी बुलाहट को ऐसे ही समझा। मैंने इस बात को दुआ में रखा कि खुदा तूने मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना है, तूने मुझे चुना हुआ है, तो खुदा मुझे बता कि मैं किस तरह से तेरी खिदमत करूं।
हम्म बिल्कुल।
तो मैंने ये चीज़ महसूस की कि खुदा ने मुझसे संडे स्कूल की खिदमत लेनी है।
हम्म।
तो फिर मैंने इस बात को दुआ में रखा और प्रॉपर ट्रेनिंग्स ली। और जब मैंने बच्चों में खिदमत शुरू की तो मैंने देखा कि बच्चों ने मुझसे बहुत कुछ सीखा है खुदा के कलाम में से।
और यकीनन आप उनकी फेवरेट टीचर भी रही होंगी।
जी, ऐसा ही था,
और बच्चे अक्सर कहते हैं कि जब भी हो तो बच्चे अक्सर कहते होंगे जनीता बाजी को बुलाएं, हमने उनसे ही सीखना है। यकीनन ये बहुत ही खूबसूरत बात है कि being a Sunday school teacher, कभी कभी लोग समझते हैं संडे स्कूल का टीचर का मतलब यही होता है कि बच्चे आए उनको मारे वगैरह, लेकिन कभी कभी मार से भी वो काम नहीं होता जो प्यार से हो जाता है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
कभी कभी इसलिए तो इसलिए अक्सर बच्चे संडे स्कूल नहीं आते, वो मार से डरते हैं कि घर भी मार पड़ेगी, जाके संडे स्कूल में भी मार पड़ेगी, तो इस वजह से वो जो है थोड़ा दिल बर्दाश्ता हो जाता है इस वजह से ना।
और
तो संडे स्कूल टीचर होते हो आप क्या समझते हैं कि बच्चों को किस तरह टीचिंग देनी चाहिए?
जी बिल्कुल, मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि बच्चों को हमने यही सीखा है, मिनिस्ट्री में भी यही सीखा कि बच्चों को प्यार से सिखाना है।
हम्म
बच्चों को डांट के हम ज़बरदस्ती करके नहीं लेके आ सकते।
बिल्कुल।
जितना वो प्यार से सीखते हैं वो डांट से नहीं सीखते।
हम्म
और जब आप प्यार से सिखाएंगे और बच्चे अच्छा सीखेंगे, ज़्यादा सीखेंगे। जब आप उन्हें डरा देंगे ना तो उनके माइंड में उस तरह से आपकी बात को नहीं पिक करेगा जैसे वो प्यार से सीख सकते हैं। तो मिनिस्ट्री में भी हमने यही सीखा कि बच्चों को प्यार से सिखाना है और बच्चों को मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ करवानी है। रूटीन से बच्चे तंग आ जाते हैं कि स्टोरी है, गीत है, लेकिन हमें उन्हें गेम्स करवानी है, उनको कलरिंग करवा के, ड्राइंग्स और समर कैंप्स या फ़न फेयर्स, कोई पिकनिक्स, इस तरह की एक्टिविटीज़ के ज़रिए हम बच्चों को खुदा के कलाम में से ज़्यादा बेहतर तौर पर सिखा सकते हैं।
हम्म तो जी sister Janita, being a youth, आप क्या समझते हैं कि हम यूथ को किस तरह चर्चिज़ की तरफ लेके आ सकते हैं, क्योंकि जिस तरह आजकल बेदीनी का दौर है और ये वो दौर है जिसमें यूथ बहुत ज़्यादा भटकी हुई है और मुख्तलिफ़ चीज़ों में, मज़हब के अलावा, अपने स्पिरिचुअल चीज़ों के अलावा मुख्तलिफ़ चीज़ों में इंटेंगल्ड है, तो किस तरह हम उनको इस सब के बारे में बता सकते हैं और इस सब से बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम एकदम से उनको चेंज नहीं कर सकते आहिस्ता आहिस्ता, तो किस तरह हम उस प्रोसेस को जारी कर सकते हैं चर्च होते हुए?
जी जैसिका, यहाँ पे मैं एक बात करना चाहूँगी। मैं यूथ के एक सेमिनार मैंने अटेंड किया और वहाँ पे हमने ये पॉइंट्स रखे थे कि यूथ को हम चर्चेज़ की तरफ किस तरह लेके आएँ, क्योंकि आजकल जैसे कि आपने बताया कि वो चर्चेज़ से दूर है यूथ, तो इस पॉइंट को हमने रखा और फिर काफ़ी सारे यूथ के कुछ लोग उन्होंने अपने हाथ खड़े किए कि उनके क्या क्या मसले मसाइल हैं कि वो क्यों नहीं चर्चेज़ में आते।
हम्म किस तरह लेके आ सकते? हम्म चर्चेज में आते।
तो उन्होंने बताया हमें कि एक तो हम, जैसे कि मैंने पहले आपसे ये बात की थी कि यूथ को ऐसा लगता है कि हमें कुछ चर्चेज़ में रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी तो हम उस तरफ आएंगे।
हम्म।
वो समझते हैं शायद अगर हमारे पास कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, वो अपने हाँ, वो अपने तोड़ों को नहीं समझते उस टाइम पे।
तो हमारा चर्च जाना बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो हमें उनको एक दफ़ा इनवाइट करना है चर्च की तरफ, उन्हें इस बात का एहसास दिलाना है कि खुदा ने उन्हें तोड़े दिए हुए हैं और उनको समझना है, और फिर उनको मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियां देनी है ताकि वो चर्च की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जब समझेंगे तो उन्हें ख़ुद ब खुद खुदा अपनी तरफ खींच लाएगा।
बिल्कुल, हमें बीइंग अ यूथ मैं यही समझती हूँ कि हमें यूथ को प्लेटफॉर्म मुहैया करना है जहाँ पर वो खुदावंद के जलाल के लिए काम कर सके। और जब आप यूथ को प्लेटफॉर्म मुहैया करेंगे तो यकीनन आप देखेंगे कि यूथ किस तरह चर्चिज़ की तरफ आती है। कभी कभार मैं ये समझती हूँ सबसे बड़ी गलती इसमें भी चर्च की है कि चर्च ने आ, कहा कि चले ये जाता है तो चला जाए, लेकिन हमें खुदा यसु मसीह के कौल के मुआफ़िक रूहें बचानी है।
बिल्कुल ऐसा ही है,
तो जिस तरह हम रूहों को बचाएंगे तो यकीनन हमें यूथ को भी चर्च में लेके आना उतना ज़रूरी है। अगर कोई नहीं आ रहा, आप समझते हैं कि उसमें मुश्किल है, तो मैं समझती हूँ इस बात को कि आप उसके लिए दुआ रोज़ा रखें। जिस तरह हर मकसद के लिए कलाम मुक़द्दस में भी हम देखते हैं दुआ रोज़े रखे गए, तो इसी तरह यूथ के लिए भी दुआ रोज़ा रखना चाहिए कि वो खुदा यसु मसीह के पास आएँ। जिस तरह चर्चिज़ को चाहिए था कि यूथ को बिल्डअप करे, उस तरह चर्चिज़ ने यूथ को बिल्डअप नहीं किया। जिम्मेदारी जो है वो चर्च की लीडरशिप की है। जब लीडरशिप ने ही यूथ को उस तरह प्लेटफॉर्म्स नहीं मुहैया किए और उनको टाइम नहीं दिया कि वो खुदावंद की खिदमत में अपने आप को सर्व करें, या उनको डिस्करेज किया, क्योंकि आजकल की जो यूथ है, जिससे भी पूछो, बीइंग अ यूथ मेरा खुद ही एक्सपीरियंस है, काफ़ी ज़्यादा लोगों के साथ इंटरेक्शन हुई, तो उन्होंने यही कहा है कि मतलब हमें डिस्करेज किया जाता है। अब जो आइडियाज़ यूथ आपको दे सकती है वो लीडरशिप भी नहीं दे सकती। तो बीइंग अ यूथ मैं यही समझती हूँ कि चर्च को यूथ को प्लेटफॉर्म्स मुहैया करने चाहिए ताकि वो उस प्लेटफॉर्म को यूज़ करे खुदा उनके जलाल के लिए। फिर हम इसी तरह कहते हैं कि जिस तरह अगर कोई यूथ है तो वो कहते हैं कि जी यूथ जा रही है आपके चर्च की, तो कहते हैं जाने दे जाने दे इसको, लेकिन ये बहुत गलत बात है। जब आपकी यूथ ही नहीं उठेगी तो अगली जनरेशन कहाँ से आएगी बिल्कुल खुदा उनकी खिदमत करने के लिए। तो आपने बहुत ही खूबसूरत बात की कि चर्चिज़ की ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी यूथ को खुदावंद के जलाल के लिए प्लेटफॉर्म्स मुहैया करें ताकि वो खुदावंद के जलाल में बढ़े और अपनी खिदमत को सर अंजाम देने वाले हों। बाद में फिर चर्चिज़ के ख़ादमीन से ही पूछना है कि किस तरह आपने आपकी ज़िम्मेदारी थी और आपने ज़िम्मेदारी को पूरा नहीं किया।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो बीइंग अ क्रिश्चियन मैं यही समझती हूँ कि यूथ को बहुत ज़रूरी है अपब्रिंग करना, क्योंकि जब हमारी यूथ अपब्रिंग होगी तो हमारी आने वाली नस्लें बरकत पाएंगी। तो जिस तरह आप संडे स्कूल की खिदमत कर रही हैं सिस्टर जनीता, तो मैं ये समझती हूँ कि जिस तरह एक शाख छोटी सी होती है उसको जिस तरफ को मोड़ो वो वहाँ को मुड़ जाती है, लेकिन जब वो एक मजबूत दरख्त में तब्दील होती है तो यकीनन कोई भी उसकी जड़ों को हिला नहीं सकता। तो आपने संडे स्कूल की खिदमत को इस बुलाहट के तहत कबूल किया, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी?
जी बिल्कुल ऐसा ही है। बच्चों को भी सिखाना उतना ही ज़रूरी है। जब वो बचपन ही से सीखेंगे खुदा के कलाम में से तो उनकी बुनियाद मज़बूत होगी, और जो बुनियाद मज़बूत करने का टाइम पीरियड जो उस एज में होता है वो बच्चे बहुत ज़्यादा और बेहतर सीख सकते हैं जो कि बड़ी एज में नहीं सीख सकते।
हम्म। तो जी सिस्टर जनीता, यहाँ पे मैं आपसे पूछती चलूँ, आप बताएंगे कि जिस तरह आजकल लोग बहुत परेशान हैं, कुछ लोग फाइनेंशियली तौर पर परेशान हैं, कुछ लोग और ज़्यादा परेशानियों में मुब्तला हैं, तो किस तरह बीइंग अ क्रिश्चियन हम अपने घर के माहौल को बेहतरीन से बेहतरीन बना सकते हैं?
जी जैसिका, जैसे कि मैंने अपनी गवाही भी शेयर की और इसी तरह ही मैं नाजरीन से ये कहना चाहूँगी कि हालात अच्छे या बुरे आते हैं, लेकिन हमें खुदा का दामन नहीं छोड़ना।
हम्म।
हमें हर तरह के हालात में खुदा उनकी शुक्रगुजारी करनी है और खुदा जो जिसने अपने कलाम में हमें सिखाया कि अपनी सारी फ़िक्रें मुझ पर डाल दो क्योंकि मुझे तुम्हारी फ़िक्र है। जब भी मैं मुश्किल हालात में होती हूँ मुझे ये आयत याद आती है और मैं खुदा से जब दुआ करती हूँ तो खुदा मेरी दुआ का जवाब देता है। और यकीनन जब आप खुदा से दुआ करेंगे तो आप ईमान रखें, आप उस बात का यकीन रखें कि जो आपने मांगा है खुदा जो दुआओं को सुनने वाला है, उसने आपकी दुआ सुनी और आपके लिए वो हो गया, तो वो हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, खुदा हमारा मुहैया करने वाला खुदा, बल्कि वो हमारे मांगने से पहले हमें देने वाला खुदा, वो यही जानता है कि उसके तालिब किस चीज़ के मोहताज हैं। तो जी सिस्टर जनीता, बीइंग अ यूथ आप क्या समझती है कि एजुकेशन कितनी ज़रूरी है यूथ के लिए?
जी, तो मैं नाजरीन को बताना चाहती हूँ कि हमें अपने बच्चों को पढ़ाना है, उन्हें एजुकेशन हासिल करवानी है, इसलिए ताकि वो दुनिया में अच्छे मसीही बनकर आला मकाम हासिल करें।
हम्म।
और दूसरी बात ये कि वो चर्चिज़ में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बेहतर तौर पर सर अंजाम दे सकते हैं। और तीसरी बात ये कि जब वो तालीम याफ्ता होंगे तो वो खुदा के कलाम को बेहतर तौर पर समझ सकेंगे और ये उनके लिए रहनुमाई होगी।
जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा कि जिस तरह हम एजुकेशन हासिल करेंगे उतना ही हमें खुदा के कलाम के साथ भी वाकफ़ियत होगी और यकीनन हम खुदा के जलाल में आगे बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछती चलूँ कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा वाक़या जब आपने मसीह की मोहब्बत का तजर्बा किया? वैसे तो मसीही के लिए हर एक दिन मुआजिज़े का दिन, खुदा उनकी मसीह की मोहब्बत के नए तजर्बे का दिन होता है, तो आप ऐसा एक एक्सपीरियंस देखने वाले नाज़रीन के साथ शेयर करेंगी?
जी जैसिका, जैसे कि पहले भी मैंने बताया कि और बहुत खूब आपने बात की कि मसीह की मोहब्बत का तजर्बा हर दिन हमें होता है, ऐसा ही है।
हर रोज़, बिल्कुल।
लेकिन जब इंसान मुश्किल हालात में होता है ना और जब खुदा से दुआ करता है तो तब जब उसका बहुत बड़ा मसला जब हल होता है तो तब वो खुदा की मोहब्बत के तजर्बे को समझता है।
हम्म। बिल्कुल।
और इसी तरह ही मुझे भी खुदा की मोहब्बत का तजर्बा हुआ जब मैंने एडमिशन लेना था, जैसे कि जैसे कि आपने बताया कि मैं मेडिकल फील्ड से हूँ, तो एडमिशन लेने में काफ़ी मुझे मुश्किलात पेश आ रही थी।
बिल्कुल।
तो कुछ फाइनेंशियली भी मैं कहना चाहती हूँ कि उस तरह से हालात इतने अच्छे नहीं थे, तो मैं डबल माइंडेड हो रही थी। लेकिन फिर खुदा जो है हमें हर तरह के हालात में, जैसे मैंने बताया कि जब हम उसके हुज़ूर में अपनी दरख्वास्तों को पेश करते हैं तो वो उसके जो मंसूबे हैं वो हमारी सोच से बढ़कर हमारे लिए होते हैं, और उसने मेरे लिए वाकई मेरी सोच से बढ़कर किया, और तब मैंने खुदा की मोहब्बत के तजर्बे को अपनी ज़िंदगी में जाना।
बिल्कुल, जब हम खुदा यीशु मसीह के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करते हैं तो यकीनन हर दिन हमारे लिए एक नया तजर्बा लेकर आता है, और जब उस तजर्बे में से खुदावंद हमें गुजारता है, मोहब्बत को और गहरे तौर पर जानने लगते हैं। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछती चलूँ कि आप देखने वाले नाजरीन को सिस्टर जनीता और यूथ जो आपको देख रही है उसको क्या मैसेज देना चाहेंगी?
जी, जैसे कि पहले भी मैंने यूथ से एक बात कही कि वो अपने तोड़ों को परखें और खुदा के जलाल के लिए अपने तोड़ों को इस्तेमाल करें। जब वो अपने तोड़ों को खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन फलदार ज़िंदगियाँ होंगी, और जब वो अपने तोड़ों को दबाएंगे, उनको परखेंगे नहीं, उनको समझेंगे नहीं, तो वो किस तरह से बरकत पाएंगे। उनको ज़रूरत है कि वो इस बात को दुआ में रखें और अपनी बुलाहट को खुदा के आगे इस मकसद को रखें कि खुदावंद तू हमें बता कि तूने हमें किस मकसद के लिए चुना है, और अपने तोड़ों को इस्तेमाल करें खुदा के जलाल के लिए, और खुदावंद आपको बरकत देगा।
Thank you so much sister Janita. और यकीनन आज आपकी गवाही से बहुत से लोगों ने बरकत पाई होगी, और आप जितनी बातें आपने इंटेलेक्चुअल की, यकीनन कुछ आ, सवाल ऐसे भी होंगे जो लोगों के दिल में होंगे और वो यकीनन इनका जवाब भी जानना चाहते होंगे। तो आज आपके वसीला से खुदावंद ने अपने जलाल को ज़ाहिर किया। Thank you so much for joining us in this program. खुदावंद आपको और बरकत दे।
सारा जलाल खुदा के कुद्दूस नाम को मिले।
Thank you so much. तो जी नाजरीन, यकीनन आज के मेहमान की गुफ्तगू से आप लोगों ने बरकत पाई होगी और उनकी गवाही से आप लोग भी इंस्पायर हुए होंगे। तो जिस तरह नाजरीन हम इस प्रोग्राम में यूथ को इनवाइट करते हैं, तो फिर हम आपके साथ मिलेंगे नए एपिसोड के साथ, नए मेहमान के साथ। तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए God and Youth season two. God bless you all.